दोनों हाथों से नमस्कार व एक हाथ से नमस्कार करने में क्या अंतर है? एक हाथ से नमस्कार करने का अर्थ है स्वयं के कर्तापन का भान होना। तो दोनों हाथों से नमस्कार करने का अर्थ होता है कर्तापन ईश्वर को समर्पित करना। एक हाथ से नमस्कार करने पर उदंडता का संवर्धन होता है। तो दोनों हाथों से नमस्कार करने पर नम्र भाव का। एक हाथ से नमस्कार करने पर पुण्य संचय नहीं होता। दोनों हाथों से करने पर पुण्य संचय होता है।